हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो रोसन की क्लास यूटीब चैनल दोस्तों आप सभी का आज की इस पाठी ओजना की वीडियो में एक बाफिस से बहुत बहुत स्वागत है आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं यहाँ पे हिंदी विशे की पाठी ओजना क्लिक करेंगे एक बेल आइकान आएगा यानि घंटी का निसान आएगा उसको दबाके ओल नोटिफिकेसिन अन कर लिजेगा जिससे मैं आप लोगों के लिए यहाँ पर कोई भी हेल्फुल वीडियो आपको की सहायता के लिए डालता हूं अपलोड करता हूं तो उसके बारे म में हो सकता है कि आपको कुछ भी लिखा हुआ ना मिले तो वहां पर ज्यादा कनफ्यूजन होता है इसलिए मैं एक एक चीज़ बताता हूं तो सबसे पहले आप जिस पेस से पार्ठी होजना बनाना इस्टाट करता है उसके बीचो बीच इस तरीके से पार्ठी होजना लिखेजिये उसके बाद आपको डेट लिखना है तो इसका और श्यासर पोलिखना लिखना है मन thinner वी पार्ट की संख्या अगर कोई है तो भी लिख सकते हैं आपके कॉलिज में नहीं लिखने के लिखा जाए तो मत लिखेगा प्रकड मैं पहले बता चुका हूँ पार्ट प्रकड देखे लिखा गया है डाट आप प्रकड लिखेगा दिरगसंदी अब इसके बाद आपका आता ह है उद्देश से यहां पर जो उद्देश है यह विशिस्ट उद्देश की बात की जा रही है क्योंकि यहां पर देखें ग्यानात्मक लिखा गया अवधात्मक लिखा गया अव्यक्त लिखा गया तो यह विशिस्ट उद्देश से के अंतरगत आता है इसके पहले एक सामा सावान युद्देश का मतलब होता आपका विसाय जो है जैसे हमारा आज का हिंदी तो हिंदी विसे पढ़ाने का बद बच्चों को क्या क्या सिखाना चाहते हैं उसके बारे में आपको यहां पर कम से कम चाहते हैं अगर देखना है आप लोग तो ऊपर आई बटन पर क्लिक क चाहते हैं उसके बारे में दिर्ग संधी में यहां पर विश्री सुद्देश में कम से कम 2-3 पंट, मैक्सम 5-6 पंट लिखना होता है तो यहां पर देखे पहले अडिंग लिखी गे इसके अंतरगत जानात्मक इसमें देखे पहला पॉंट लिखा गया राइट सैड में अपे इच्छी तुए हागत परिवर्तन वाले में विद्यार्थे दिर्ग संधी युक्त नवीन सब्दों का प्रत्या भिज्यान एवं प्रत्यास्माण का सकेंगे दूसरा पॉंट है विद्यार्थे दिर्ग संधी युक्त नवीन सब्दों का विसलेशड़ यहाँ पे कर सकेंगे अगली हेडिंग है अवधात्मक इसमें देखे लिखा गया पहला पॉंट विद्यार्थे दिर्ग संधी के बदों को अलग-अलग बता सकेंगे दूसरा पॉंट है विद्यार्थे दिर्ग संधी युक्त सब्दों की तुलना समास युक्त सब्दों से कर सकेंगे अगली हेडिंग है तिसी अव्यक्त इसमें देखे पहला पर लिखा गया विद्यार्थी अव्यक्त में दिर्गसंदी युग्त सब्दों का समुचित प्रयोग कर सकेंगा दूसरा पॉइंट है यहाँ पर विद्यार्थी अभ्यास तारीका बनाने में विशेस योगता प्रा दोगो संकलित कर सकेंगे और दूसरा पंडे से विद्यार्थी भासा के से सम्मंदित कारेक्रम दूर दर्शन पर देखने वह आकास वाड़ी पर सुनने में रुची ले सकेंगे अब अगली हेडिंग आते इसके बाद सहायक समंगरी सहायक समंगरी में देखें यहां लिखा गया हेडिंग के अंतरगत कच्छा कच्छे उपयोगी सहामाने उपकरण यथा लपेट फलक जिसके अंतरगत आता है स्वेत वर्तिका यानि चौक जहालन जिसको डस्टर कहते हैं और नियमी गड़ चार्ड यानि कि आप दिर्ख संधिकार जो नियम है उसको चार्ड पर ब प्रविधी तो इस प्रश्टिकर्ड विधी है और प्रस्नोत्तर प्रविधी देखें आ लिखा गया है एकजामनार अपसे कमी पूछ सकता है कि प्रस्नोत्तर क्या है प्रविधी है या प्रविधी है तो प्रविधी होती है ठीक अब अगली हेडिंग आती है पुरो ग्या प्रस्तु चार्ट किस से संबन दीते चार्ट दिखाते हो जो इने आपको अभी बताये चार्ट बना के लिए जाना है तो बच्चे बोलेंगे संधी से, दूसा प्रसन संधी के कितने भेद होते हैं, बच्चे बोलेंगे तीन भेद होते हैं, फिर तीसा प्रसन संधी के तीनों भेदों के नाम बताईए, तो बच्चे बोलेंगे स्वर, व्यंजन, एवं विसर्क संधी, अगला प्रसन है स्वर सं आज हम कच्छा कच्छ में दिर्षन्दी के वारे में विष्टार से अध्यान करेंगे। आज हम करेंगे विष्टार से अध्यान करेंगे। अब यहां पे स्यामपढ पर लिखी गेjenigen देख लिए यहां पर यहां पर अभी मैंने प्रसमोथा उसका जो सवयूगत सवर कौन सा है बच्च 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 अब यहीं सारी चीज़ें यहाँ पर दिखाई गहीं स्यांपट पर प्रथम पद और दूती पद यहाँ पर आ से आ बन रहा है आ से आ बन रहा है ई ई से बड़ी बन रही है आ और अ से आ बन रहा है उ और उ से बड़ाव बन रहा है E और E से बड़ी बन रही है यह सारी चीज़ यहाँ पर दिखाई गए है जो इसका रूल है अगला यहाँ पर एक्जामपल है रविंद्र होसिया लड़का है यहाँ पर रविंद्र में यहाँ पर अंडरलाइन किया गया है बच्वलंग रविंद्र अब दोनों में common बूचा गया है दोनों वाड़ों में का सजिंत स्वर कौन सा है बच्वलंग बड़ी E क्योंकि E और E मिलके आप लोगो भी मैंने दिखाए कि बड़ी बन रही है अभी तक वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज रोसन की क्लाश वीप चनल को सब्सक्राइब कर लिए अपनों को लाव जरू मिलेगा चातरा ध्यापक या फिर चातरा ध्यापक का केथन में हिमाला सब्द को आधार बनाती हुए इसपष्ट कीजिये कि दिर्ग संद किसे कहते हैं इसके प्रश्टिकड जब दो समान स्वर मिल जाते हैं, चाहे वे, हरस हो और दिर्ग हो, उनके स्थान पर एक दिर्ग स्वर हो जाता है, उसे दिर्ग स्वर कहते हैं इही सारी चीज़ यहां पर स्यां पड़े लिखी गई है, यहां पर देखेंगे, जो भी आपको यहां पर एक्ष्पिन किया गया है, वही सारी चाही पर दे रहे थे हैं, इस परश्टिकड विद्ध हो जाएगी, और नियम करण क्या है, जहां पर नियम बताया है, शात्रा ध पाके में रेखांकित सब्द क्या है विद्यार्थी यहां पर देखेंगे विद्यार्थी में अब इसके दूसरा प्रसने विद्यार्थी सब्द का संविच्छे विद्याधन अर्थी तिसरा प्रसने विद्यार्थी कि में प्रथम पद को सा है विद्यार्थी में अर्थी प आप सारी चीज़ यहाँ पर फिसरे बताई गए हैं विद्यार्थी का संधी विच्छत किया गया प्रथम पद काउंसा दूति पद काउंसा दोनों में सवर काउंसा आ है लास्स में आता है पुर्णाविती मुलियंकन प्रस्तम यहाँ पहला प्रस्तम पूछा गया दो वर्ड़ों के मेल को क्या कहते हैं बच्छे बोलेंगे यहाँ पर संदी दुसापरस्ण ए कपीज का संदी विछित होगा तो यहाँ पर आप सभी को पता है कफीदनीस तीसापरस्ण है महीस का संदी का विछित कीजिए उपर मैंने स्ट्राटिंग बताया था वदू प्लस धन उत्सव की संदी कीजिए अगर यहाँ पर लास्ट बिढ़क संदी की परिभासा बताते हुए को तीन उधार दीजिए तो यह था दोस्तों आज का लेशन प्लान इस लेशन प्लान के अगर PDF आप लोगो चाहिए विल्कुल फ्री में तो रोस्तन की क्लाश टेलेगराम चैनल जाके विल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं और अगर आप लोगो वीडियो अच्छी लगी विडियो से लाब मिला आप लोगो तो प्लीज वीडियो को लाइक करिएगा ऐसी वीडियो डेली बेसिस पे देखने के लिए रोस्तन की क्लाश यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा नीचे सब्सक्राइब बटन है सफेद कलर का हो गया पहले रेड कलर का था आप सफेद कलर का हो गया वाइड कलर का हो गया तो उसको क्लिक करके सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा और ऐसी वीडियो देखने के लिए बेल आइकन भी जरूर दबा लिजे जिससे में आप ल बंदे मात्रम